नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि अब जो रिया चक्रवर्ती है दोस्तों, वो खुद बताने वाली है कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या हुआ था, क्योंकि 12 जुलाई अब दूर नहीं है और इससे पहले जो खबर निकल कर आ रही है उसने हर किसी को हिलाकर रख दिया है, क्योंकि एनसीबी की टीम अब लगभग श्योर हो चुकी है कि रिया चक्रवर्ती ने ही सुशांत सिंह राजपूत के साथ एक बहुत बड़े कांड को अंजाम दिया और इस वजह से एनसीबी की टीम अब रिया चक्रवर्ती के खिलाफ सख्त कार्यवाही करने के मूड में है। और आपको बता दें, रिया चक्रवर्ती के ऊपर एनसीबी की टीम ने नजर गड़ा रखी है और इतना ही नहीं, आपको बता दें एनसीबी की टीम ने रिया चक्रवर्ती के पीछे एक जासूस भी लगा रखा है और रिया चक्रवर्ती की पूरी फैमिली से पूछताछ होने वाली है। आपको बता दें, एनसीबी की टीम ने एक बार फिर से ये कंफर्म कर दिया है कि रिया चक्रवर्ती ने सुशांत सिंह राजपूत की वजह से ही ड्रग्स को मंगाया था, सुशांत सिंह राजपूत को ही ड्रग्स देने के लिए मंगाया था। अब ऐसे में रिया चक्रवर्ती की परेशानी बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि रिया चक्रवर्ती जहां अभी तक छुपने की कोशिश कर रही थी, अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही थी, तो वहीं दोस्तों रिया चक्रवर्ती का तो खुलासा हो ही गया। पता चल गया कि रिया चक्रवर्ती किस तरह से सुशांत सिंह राजपूत के पीछे हाथ धोकर के पड़ी हुई थी। और इतना ही नहीं, शौविक चक्रवर्ती भी रिया चक्रवर्ती का साथ दे रहा था, क्योंकि एनसीबी की टीम ने जो कोर्ट में दलील दी है उसमें साफ कहा गया है कि रिया चक्रवर्ती इस कारनामे में अकेले नहीं थी, बल्कि शौविक चक्रवर्ती भी रिया चक्रवर्ती का पूरी तरह से साथ दे रहा था। ऐसे में दोस्तों रिया चक्रवर्ती के साथ साथ शौविक चक्रवर्ती भी बहुत बुरी तरह से फंसने वाला है, क्योंकि आपको बता दें अब रिया चक्रवर्ती और शौविक चक्रवर्ती दोनों 12 जुलाई को एनसीबी के सामने पेश होंगे और बताएंगे कि इन्होंने सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या किया, किसके कहने पर इन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को ड्रग्स देने के लिए मंगाया और इसके पीछे इनका क्या मकसद था। ये सारी चीज़ों का खुलासा हो जाएगा और उसके बाद ये लोग बहुत जल्द जेल के पीछे जाने वाले हैं। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।